अब आप प्रकरती की तरफ देखें, क्या आपको इसमें कोई विवस्ता नहीं दिखती? जब बच्चा पैदा होता है, तो वो कुछ नहीं खा सकता, तो सवते मा के स्कनों में दूद उतर आता है, सिरफ इतना ही नहीं, जो बच्चा अभी-अभी पैदा हुआ है, तुरंत अपनी मा के सीने से लगते ही, खुद बेखुद दूद पीने के लिए अपना मूद चलाने लग जाता है, क्या यह कोई विवस्था नहीं है? हम ओक्सिजन लेकर कार्बन डाय ओक्साइड छोड़ते हैं, वही पेड कार्बन डाय ओक्साइड लेकर ओक्सिजन हमें देते हैं, क्या यह कोई विवस्था नहीं है? हमारी प्रत्वी 23 दिगरी पर जुकी हुई है, जिसस मोसम बदल सकी, गर्मी पढ़ती है तो समुंदर से जलवाश उड़कर बारिश होती है और सभी जीवजनतू की प्यास बुझती है, ये सब कितनी शांदार विवस्थाइं हैं, निश्ची तोर पर ये विवस्थाइं अपने आप नहीं बन सकती, जिस प्रकरती ने ये सब बन बनाया है उसे आप भगवान, अल्ला, गोड, वाहिगरु कुछ भी कह सकते हो, ये आपकी मान्यता पर निर्भर करता है, लेकिन दोस्तो फिर सवाल ये उठता है कि अगर भगवान ने हमें बनाया, तो फिर भगवान को किसी ने बनाया, भगवान कहां से आया, तो दोस्तो तो इस सवाल का जवाब खोजने से पहले में आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ, दोस्तो ये हमारी प्रत्वी है, जिसका डायमीटर करीब 13,000 किलोमीटर है, प्रत्वी से करीब 17 गुना बड़ा गरह नेप्चून है, हमारे सोरमंडल का एक और गरह शनी, हमारी प्रत्वी स से करीब 760 गुना बड़ा है, उसके बाад आप भरस्पति को देखिए, ये हमारे सोरमंडल का सबसे बड़ा गरह है, ये इतना बढ़ा है कि इसमें एक साथ तेरा सो पृत्वी समा सकती है इसके बाद आता है सूर्ये, ये हमारे सोर्मंदल का तारा है और इसमे समा सकती है एक लाग तीस अजार पृत्वी है ना हमारा सूर्य बहुत बड़ा लेकिन अगर आप सूर्य की तुलना सीरियस नामक तारे से करे तो आपको सूर्य भी छोटा दिखाई देगा लेकिन सीरियस सबसे बड़ा तारा नहीं है उससे भी बड़ा है पोलक्स लेकिन ब्रमांड में पोलक्स से भी बड़ा तारा मौझूद है आर्कट्रस परन्तु उससे भी बड़ा है एल्डेबरान और एल्डेबरान से भी बड़ा तारा है जिसका नाम राईजल रखा गया है लेकिन अंत यहीं नहीं है दोस्तों राइजल से भी बड़ा तारा जो हाइपर जाइंट की शरेणी में आता है वो है पिश्टल स्टार और ये सिल्सला ऐसे ही चलता रहता है पिश्टल स्टार से बड़ा है एंटेरस, एंटेरस से बड़ा है बेटल जियस, उससे भी बड़ा है वी वाई केनिस मेजोरिस और इन सबसे बड़ा है यू वाई स्क्यूटी और ना जाने कितने ही अन्य अर्बो खर्बो तारे सिरफ हमारी आकाश गंगा में है दोस्तो यह है हमारी आकाश गंगा मिलकी वे यहां से आप देखोगे तो आपको अपनी प्रत्वी लाख गुणा जूम करने पर भी दिखाई नहीं देगी पर दोस्तो अभी बात खतम नहीं होती यह तो बस शुरुवात है ऐसी ही नजाने कितनी ही आकाश गंगाय जिनमें अर्बो खर्बो तारे सूर्य ग्रै सब समाय हुए हैं इन सब से मिलकर बना है हमारा प्रमान ये देखिए ये है हमारा प्रमान इतना बड़ा, विशाल, अथा या आप जो भी कहें आपके शब्द कम पड़ जाएंगी इसकी विशालता और विवस्ता को बया करने में ये है हमारा प्रमान फिर दोस्तो अब हम फिर से उसी बात पराते हैं कि अगर भगवान ने हमें बनाया तो फिर भगवान को किस ने बनाया तो दोस्तो इसका जवाब देना नामुम्किन है लेकिन फिर भी जवाब भड़ा सीधा है दोस्तो अगर आप गधे को ये समझाओगे कि थोमस एडिसन ने बलब कैसे बनाया तो वो नहीं समझ पाएगा अगर आप गधे को A, B, C, D सिखाओगे तो इन 26 अक्षरों को वो नहीं सीख पाएगा ठीक वैसे ही इस ब्रमांड की विशालता और विवस्था के सामने हम गधे हैं हम ये कभी नहीं समझ पाएगे कि भगवान क्या है और उसने स्रिष्टी की रचना क्यों की है भले ही भगवान ने हमें सभी जीवों से ज़्यादा समझदार बनाया है लेकिन भगवान ने हमें इतनी समझदारी नहीं दी कि हम ब्रमांड के रहस्यों को सुलजा सके खुद को गदा कहलवाने पर बुरा मत मानना दोस्तों पर सच कहूं मुझे तो ऐसा लगता है कि हम गदे से भी जादा गए गुजरे हैं क्योंकि हम भगवान को लेकर आपस में ही लड़ते रहते हैं हर धर्म के लोग कहते हैं कि मैं अपने धर्म की रक्षा कर रहा हूं अपने भगवान की रक्षा कर रहा हूं अरे भाई तू उसकी रक्षा कर रहा है जिसने ये विशाल ब्रमांड बनाया अरे भाई इस स्रष्टी में तेरी हैसियत ही क्या है एक किटानू है तू, किटानू तुझे क्या लगता कि जो पल भर में तुझे खाक में मिला सकता है उसे तेरी रक्षा की जरूरत है कोई कहता है यहां राम मंदिर बनेगा तो कोई कहता है नहीं यहां मस्जिद बनेगी अरे किटानू नहीं जरूरत है उसे तुम्हारे मंदिर या मस्जिद की नहीं आएगा वो तेरे मंदिर में या तेरे मस्जिद में रहने वहाँ कोई अनाथा शरम बना लो भाई बे सहारा बच्चों को सहारा मिल जाएगा और तुम्हारी लड़ाई भी खत्म हो जाएगी मुस्लिम हिंदूों को काफिर बोलते हैं और हज़ पर चले जाते हैं हिंदू अल्ला को कोस्ते हैं और कावड लेने चले जाते हैं हद है याँ मतलब हद है तुम उसी की पूजा करते हो उसी की फर्याद करते हो और उसी को गालिया भी देते हो भगवान गोड अल्ला वाहिगरू पता नहीं ये है भी के नहीं लेकिन अगर ये हैं तो ये सब अलग-अलग नहीं है ये एक ही इकाई के नाम है जो कि तुम लोगों ने रखे हैं उसने कभी अपना नाम नहीं बताया तुम लोगों ने ये नाम रखे हैं और फिर उनी नामों को लेकर दंगे करने लग जाते हो और खुद को गदे से जादा समझदार बतलाते हो भाई भगवान को ना तेरे मंदिर की जरूर थै, ना तेरे मस्जित की, ना तेरे गुर्धवारे की, ना तेरे चर्च की, ना उसे तेरी पूजापाट की जरूर थै, ना तेरी नमाज की, ना उसे तेरी चत्तर की जरूर थै, ना तेरे चढ़ावे की, उसी की बनाई गंगा क जल तू उसी पर छिड़ता है और उसी की बनाई प्रकर्ति से फूल तोड़कर उसी पर चड़ाता है और सोचता कि अब बगवान खुश हो जाएगा नहीं भाई नहीं होगा बिल्कुल नहीं होगा वो खुश तब होगा जब तू बगवान की पुजा करके उसी के बनाए मु सवरूप अल्ला का हो चाहे भगवान का हो चाहे वाहे गुरू का हो चाहे गोड का हो क्योंकि भले ही वो सवरूप इनसानों की कल्पना हो लेकिन है तो उस परमात्मा को याद करने का जरिया ही दोस्तों जो लोग धरम के ठेकेदार बने बैठे हैं और मजहब के नाम पर का है नहीं तो ये स्वर मानने सकते है कि जिसके नाम पर तुम जगड़ा करते हो एक दिन जाना तो आखिर उसी के पास है कैसे जाओगे क्या मूँ लेकर जाओगे याद रखना मेरे भाईयों उसकी लाठी में आवाज नहीं होती तुम्हारे महल चोबारे यहीं रह जाएंगे सारे अकड किस बात की प्यारे ये सर फिर भी जुकाना है सजनरे जूट मत बोलो खुदा के पास जाना है ना हाथी है ना घोडा है वहाँ पैदल ही जाना है सजनरे जूट मत बोलो खुदा के पास जाना है